देखिए, ज़्यादा घुमा फिरा के बात नहीं करूंगा, डायरेक्ट काम की बात करूंगा और टू द पॉइंट आपको बताऊंगा कि शेयर प्राइस ऊपर क्यों नहीं जा रहा है, शेयर प्राइस ऊपर कब से जाएगा। इसके लिए बेसिकली हमें दो तीन चीज़ों को समझना बहुत जरूरी है। एक, कंपनी का बिजनेस मॉडल, अगर बिजनेस मॉडल परफेक्ट है तो देर सवेर शेयर प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा। और दूसरा, कंपनी का फंडामेंटल, अगर फंडामेंटल खराब है तो बिजनेस मॉडल कितना भी अच्छा रहे शेयर प्राइस ऊपर नहीं जाएगा। और अंत में इस कंपनी के बारे में अपना कंक्लूजन दूंगा कि अभी आपको करना क्या है, इसमें बने रहना है कि निकल जाना है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, शुरुआत करते हैं बिजनेस मॉडल से। Inventure growth and securities limited काम क्या करती है समझिए। यह फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करती है, फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है। सबसे पहला है मर्चेंट बैंकर। यह जो कंपनी है मर्चेंट बैंकर के तौर पर काम करती है। मर्चेंट बैंकर क्या होते हैं? एक व्यापारिक बैंक, बैंक का छोटा भाई समझ लीजिए। अगर आपको कोई व्यवसाय शुरू करना है तो और आप लोन लेना चाहते हैं तो बैंक के पास जाएंगे, उसमें बहुत तामझाम होता है। लेकिन अगर आप कोई मर्चेंट बैंकर को पकड़ेंगे तो बहुत ईजिली आपको लोन मिल जाएगा और आपका काम भी आसानी से हो जाएगा। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि मर्चेंट बैंकर के तौर पर जो कंपनियाँ इन दिनों, चाहे एनबीएफसी के तौर पर जो कंपनियाँ इन दिनों उभर रही हैं, वो कंपनी आगे चलकर ग्रो कर सकती हैं, उनका डिमांड आने वाले समय में बढ़ेगा। और इसके अलावा देखेंगे तो ये स्टॉक ब्रोकिंग का भी सुविधा प्रोवाइड करता है। तो पर्सनली बिजनेस मॉडल के हिसाब से अगर बात करें तो मुझे कंपनी परफेक्ट लगती है। और फंडामेंटल देखते हैं, समझिए कंपनी के ऊपर कर्जा, सबसे पहले फंडामेंटल में कर्जा देखना जरूरी होता है कि अगर कर्जा ज़्यादा होगा तो कंपनी सस्टेन नहीं करेगी। लेकिन यहाँ कर्जा ज़्यादा नहीं है, सिर्फ चौंतीस करोड़ रुपये कर्ज है। चौंतीस करोड़ कुछ ज़्यादा नहीं है क्योंकि इस कंपनी का मार्केट कैप सौ करोड़ से ऊपर है। और उसके अलावा देखेंगे तो इसके पास रिजर्व है एक सौ एक करोड़ का। तो कंपनी जब चाहे अपने कर्जे को चुका देगी। और अच्छी बात है कि रिजर्व क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी का बढ़ते जा रहा है। अगर प्रॉफिट देखेंगे तो यह कंपनी प्रॉफिट में, यानी कि प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट हमारे पास है क्योंकि अभी क्वार्टर फोर का नंबर आया नहीं है। तो देखिए क्वार्टर थ्री में इसका जो प्रॉफिट हुआ है चार करोड़ तेरह लाख का हुआ है, यानी कि पिछले क्वार्टर से बेहतर हुआ है। और रिवेन्यू की बात करें तो देखिए रेवेन्यू में भी बढ़ोतरी हुआ है। क्वार्टर टू में इसको रेवेन्यू हुआ था दस करोड़ पैंतीस लाख का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर तेरह करोड़ चौबीस लाख हो गया। और पिछले कई क्वार्टर से रेवेन्यू और इसका प्रॉफिट बढ़ते जा रहा है, यानी कि कंपनी का सेल्स हो रहा है, कंपनी का बिजनेस आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो फंडामेंटल में भी यहाँ तक कोई दिक्कत नजर नहीं आया। अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे तो थोड़ा सा, अब चूंकि पेनी स्टॉक है तो इसका अर्निंग पर शेयर पैसा में ही बढ़ता है, थोड़ा सा ही बढ़ता है, लेकिन बढ़ा है, यह भी सुकून देने वाली खबर है। बुक वैल्यू है दो रुपया बीस पैसा। पेनी स्टॉक का बुक वैल्यू ज़्यादातर देखेंगे तो आप एक रुपया से कम रहेगा या निगेटिव में रहेगा, लेकिन इसका एक रुपया छोड़िए दो रुपया से भी अधिक है, तो परफेक्ट है। इसके अलावा रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए, आपने जो शेयर खरीदा है उस पर साल भर में कितना रिटर्न मिलेगा, ये ये डिसाइड करता है return on equity. Return on equity में सिर्फ शेयर होल्डर्स का रुपया लगा होता है, इसलिए एज ए शेयर होल्डर्स आपको ज़्यादा इसी पर ध्यान देना चाहिए। तो यह है सात पॉइंट जीरो सात परसेंट। देखिए ज़्यादा तो नहीं है, वैसे जो लार्ज कैप कंपनियां होती हैं का आर ओ ई पंद्रह परसेंट से अधिक होना चाहिए सालाना। तो यह तो स्मॉल कैप से भी छोटी कंपनी है, इस हिसाब से अगर इसका रिटर्न ऑन इक्विटी पंद्रह परसेंट के आधा है तो क्या दिक्कत है, परफेक्ट है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें आर ओ सी, इसमें शेयर होल्डर्स और लोन दोनों का रुपया होता है। यह सालाना 20 परसेंट से अधिक होना चाहिए, लेकिन ये क्राइटेरिया जो लार्ज कैप कंपनियां होती है उसके लिए है। यह चूँकि पेनी स्टॉक है तो 20 परसेंट के अगर आधा है, मान लीजिए यह 10 परसेंट के आसपास है, तो क्या दिक्कत है, यह भी परफेक्ट है। और कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न की बात करें अगर साल भर तीन साल का, तो देखिए ये इकतालीस परसेंट है। तीन साल का compounding profit growth return large cap कंपनियों के लिए तीस तीस परसेंट के आसपास भी होता है तो अच्छा माना जाता है। उस हिसाब से तो यह बहुत बढ़िया है। मतलब फंडामेंटल अगर ओवरऑल बात करें तो मुझे काफ़ी शानदार लगता है और शानदार है भी। आपको भी अगर समझ में आ रहा होगा तो बिल्कुल शानदार लगेगा, कोई चिंता की बात नहीं है। अब समझिए, ये हाई लगा चुका है छः रुपये पैंतालीस पैसा का और हाई लगाया था इसी साल जनवरी में। हाई लगाने के बाद यह कंपनी का शेयर प्राइस डाउन गया और डाउन जाने के बाद देखेंगे तो साढ़े चार रुपये से लेकर साढ़े तीन रुपये इसी के बीच में इसका शेयर प्राइस ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ आपको ध्यान देना होगा कि ये जो हाई लगाया है छः रुपये पैंतालीस पैसा का, इसके पहले इस कंपनी का शेयर प्राइस कई सालों से दो अढ़ाई रुपये के आसपास हुआ करता था। अचानक से अढ़ाई रुपये से उठकर कंपनी का शेयर प्राइस छः रुपये पैंतालीस पैसा तक पहुँच गया। और अभी भी देखेंगे तो इसका शेयर प्राइस आज के दिन की बात करें तो तीन रुपये छियासठ पैसा है, यानी कि यहाँ जहाँ से ये उठना शुरू हुआ था उससे बहुत ऊपर है। मतलब अभी बुरे दिन नहीं आए हैं और हमें कोई खास चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ समझिए, इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है, रेजिस्टेंस लेवल रहेगा चार रुपये पचास पैसा का। जैसा कि मैंने यहाँ कहा कि कंसोलिडेशन रेंज में है साढ़े चार रुपये से लेकर साढ़े तीन रुपये के बीच में, तो अगर ऊपर जाएगा तो पहले साढ़े चार रुपये के लेवल को टच करेगा और अगर इसको पार कर जाता है तब यह पहुंच सकता है आराम से छः रुपये के आसपास तक। और अगर साल भर के टारगेट की बात करें दो हज़ार बाईस के लास्ट तक तो दस रुपये तक भी जाता हुआ आपको दिख सकता है। और अगर सपोर्ट लेवल की बात करें, यानी कि मान लीजिए अभी तीन रुपये छियासठ पैसा इस कंपनी का शेयर प्राइस है, अगर नीचे आता है तो और कितना नीचे आ सकता है, तो देखिए साढ़े तीन रुपया मैंने कहा कंसोलिडेशन रेंज में है, यहाँ तक आ सकता है। इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल साढ़े तीन रुपया रहेगा। और अगर इससे भी नीचे आएगा तो जहाँ से ये अपना हाई बनाया था दो अढ़ाई रुपये के आसपास, वहाँ तक जा सकता है, लेकिन इतना नीचे आने की संभावना नहीं है। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको इंतजार करना है ब्रेकिंग होने का, कंसोलिडेशन रेंज के ब्रेक होने का। मैंने पिछले कई वीडियो में बताया है कि कोई भी स्टॉक जब काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट कर रहा होता है और उससे बाहर निकलता है तो सामान्यतः उसका शेयर प्राइस ऊपर ही जाता है। तो बहुत संभावना है कि जब इससे बाहर निकलेगा तो शेयर प्राइस, मैंने जैसे कहा कि साढ़े चार रुपये के लेवल को टच टच करके ऊपर चला जाएगा तो छः रुपये तक पहुंच सकता है। हालांकि दो रुपये तक आने का चांस बहुत कम है। और दूसरा आपको इंतजार करना है क्वार्टर फोर के रिजल्ट का। क्वार्टर फोर का रिजल्ट इस कंपनी के लिए, कंपनी के भविष्य के लिए, शेयर प्राइस ऊपर जाने के लिए बहुत जरूरी है। और उम्मीद है कि इस सब इस माह के लास्ट तक या मई के प्रथम वीक में इस कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ जाए। अब समझिए, जब भी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा, चाहे इस माह के लास्ट में या मई के फर्स्ट वीक में है, आपको अगर नया एंट्री लेना है तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने के बाद ही लीजिएगा। और उसमें भी देखेंगे जब क्वार्टर फोर का रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, यानी कि उसमें कंपनी का रेवेन्यू और कंपनी का प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखे, तब एंट्री लेना है, ना कि रिजल्ट बुरा है तभी आप एंट्री लीजिएगा तो और फंस जाइएगा। और अगर रिजल्ट अच्छा नहीं आता है, बुरा आता है और आप निकलना चाहते हैं तो बेशक निकल जाइएगा, कोई मतलब ज़्यादा दिन तक इसमें रुके रहने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आप दूसरे स्टॉक चूज करके उसमें इससे कम समय में अधिक प्रॉफिट कमा लें, तो बेशक अगर आप निकलना चाहते हैं तो निकल सकते हैं। लेकिन मेरा कंक्लूजन ये है कि देखिए कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक है, फंडामेंटल ठीक है, और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको इस कंपनी में बने रहना चाहिए, इसमें समय देना चाहिए। लेकिन अगर आप हड़बड़ी में हैं, जल्दी में हैं, जल्दी पैसा कमाना चाहते हैं तो बेशक इससे एग्जिस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे कमेंट में पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। बहुत जल्द मैं टेलीग्राम पर भी आने वाला हूँ, वहाँ भी जुड़ जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।